Hello, welcome to our channel jaya kunwar baghela. आज हम पढ़ेंगे preposition और उसके examples. A preposition links a noun or a pronoun with another noun or pronoun in a sentence. Preposition वह शब्द होते हैं जो संज्ञा और सर्वनाम को जोड़ते हैं। जैसे Nikki is playing with Ricky in the garden. इसमें एक preposition है विथ, जो कि नाउन निकी और नाउन रिकी को जोड़ता है। वहीं हम दूसरे प्रोनाउन की बात करें तो इन है जो कि गार्डन नाउन है उससे कनेक्ट है। prepositions हमें लोकेशन और पोजीशन बताते हैं, टाइम बताते हैं और डायरेक्शंस बताते हैं। लोकेशन और पोजीशन के लिए जो प्रोनाउंस, अ, prepositions हैं वो हैं in, on, inside, outside, in front of, behind, under, over, etcetera. जैसे हम एक एग्जाम्पल देखते हैं, देखिए चलिए। Kitty is sitting on the roof. Kitty कहाँ बैठी है? On the roof. वहीं हम अगर टाइम से रिलेटेड preposition की बात करेंगे तो at, on, in, before, after, until, within, etcetera. ये हमें टाइम शो करते हैं। जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, Ricky watches TV after dinner. तो यहाँ आफ्टर क्या है? टाइम शो कर रहा है। आगे डायरेक्शन की बात करेंगे तो डायरेक्शन में आएगा फ्रॉम, टू, थ्रू या फिर कुछ भी हो सकता है इस जगह पे। आगे देखते हैं, the train is passing through the tunnel. Train कहाँ से निकल रही है? टनल के बीच से होके निकल रही है, तो यहाँ थ्रू का यूज हुआ है। आगे हम देखेंगे कुछ बोल के माध्यम से एग्जाम्पल्स, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि जब बॉल अंदर पड़ी हो तो उसे इन बोलते हैं, जब ऊपर हो तो ऑन बोलते हैं, जब साइड में हो तो एट बोलते हैं और पास में हो तो नियर और नीचे है तो अंडर। इसी तरह हम आगे देख सकते हैं कि पोजीशन बताने के लिए हम किन prepositions का यूज़ कहाँ और कैसे कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरे वीडियो के द्वारा दी गई जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और शेयर करें।